Hello everyone, good morning. और मैं फिर अपनी बुक के साथ हाजिर हूँ, the parable of the pipeline, नई अर्थव्यवस्था में अपनी आमदनी का नियमित स्रोत कैसे बनाएं। मैंने कल भाग तीन वास्तविक पाइपलाइन तक कंप्लीट कर लिया था और आज हम पढ़ेंगे उपसंहार। दिख रहा उपसंहार, द पैरेबल ऑफ the वास्तविक पाइपलाइन, वर्ष दो हज़ार एक, सिलिकॉन वैली, अमेरिका। हाल ही की बात है, पाल और ब्रूस नामक दो युवा चचेरे भाई सिस्टर्न इंटरनेशनल नामक एक मल्टीनेशनल कंपनी में मिडिल मैनेजर के रूप में काम करते थे। यह कंपनी पूरे विश्व में बिजली तथा पानी से जुड़े उपकरणों का कारोबार करती है। ये दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, साथ ही सपने देखने के शौकीन भी। वे हमेशा ही आपस में बातें किया करते थे कि वे कैसे पूरी तरह आर्थिक रूप से स्वतंत्र हो जाए। ये दोनों ही बहुत मेहनती थे, बस उन्हें एक अवसर का इंतजार था। एक दिन वो अवसर आ गया। एक दिन कंपनी ने इन दोनों दोस्तों को सिस्टर्न के सॉफ्टवेयर डिवीजन में बतौर सीनियर मैनेजर नियुक्त कर लिया। इनका मासिक वेतन पहले से दो गुना हो गया। चलो, हमारा सपना पूरा हो गया, ब्रूस खुशी से चिल्लाया। मैं अपनी किस्मत पर विश्वास नहीं कर पा रहा हूँ। पर पाल इस बात को लेकर बहुत उत्साही नहीं दिखा। पहले दिन दस घंटे तक काम करने के बाद पाल की कमर में दर्द हो गया तथा सॉफ्टवेयर तैयार करने के क्रम में उसकी उंगलियों में जख्म हो गया। वह पचास कर्मचारियों का प्रभारी था, जिनमें से अधिकांश सहयोग तो नहीं ही करते थे। साथ ही उन्हें उत्प्रेरणा का भी अभाव था। उसे बाहर के कार्यालयों में यात्रा करने में भी तकलीफ होती थी। सिस्टर्न का उसका बॉस बहुत ही मूडी, अशिष्ट तथा बहुत ज्यादा अपेक्षा रखने वाला था। पाल का सवेरे उठकर ऑफिस जाने का बिल्कुल मन नहीं करता था। उसने बेहतर जिंदगी तथा बेहतर कामकाज के बारे में गंभीरता से सोचन, आ, सोचना किया। पाल पाइपलाइन मैन। अगली सुबह जैसे ही वे दोनों काम के लिए पहुंचे तो पाल ने कहा, ब्रूस, मेरे पास एक योजना है। हम अपना समय और अपनी प्रतिभा एक मूडी बॉस तथा अनुत्साही कर्मचारियों को संभालने में बर्बाद कर रहे हैं और बदले में हमें प्रति सप्ताह एक चेक मिल जाया करता है। क्यों ना हम ऐसा करने के बजाय इंटरनेट की लीवरेज कर अपनी नियमित आमदनी के बारे में सोचें। पाल ने आगे कहा, नौकरी करना बकेट ढोने करने के समान है। एक बकेट कार्य एक बकेट वेतन के बराबर होता है, पर यदि किसी कारण से काम रुक जाता है तो वेतन का चेक मिलना भी बंद हो जाता है।
नौकरी मतलब कि समय, बकेट एक काम और एक बकेट वेतन। हमें एक ऐसा करियर की जरूरत है जो हमें नियमित रूप से आमदनी देता रहे। नियमित आमदनी पाइपलाइन बनाने के समान है। हम एक बार काम करते हैं और उसका मुआवजा हमें लगातार मिलता रहता है। ब्रूस, हमें इस बारे में फिर से सोचने की जरूरत है। हमें बकेट वाहक के बदले पाइपलाइन बिल्डर बनना चाहिए। पाइपलाइन नियमित आमदनी। मेरा एक पुराना कर्मचारी इंटरनेट पर पाइपलाइन तैयार करने में मुझे सहयोग करना चाहता है। वह इसे वास्तविक पाइपलाइन कहता है क्योंकि इसमें ई कंपाउंडिंग तथा ई कॉमर्स दोनों की ही ताकत शामिल है। वास्तविक पाइपलाइन मेरा व्यवसाय है, मैं इसे करूंगा, मैं घर से काम करूंगा। इससे कोई ऊपरी खर्चे नहीं होते, कोई कर्मचारी नहीं होता, कोई वेतन भुगतान नहीं। यह वेब वेब पर आधारित होता है तथा यह नियमित आमदनी के सृजन का मार्ग खोलता है। नाम बड़े दाने छोटे, क्या इस युक्ति से बहुत कुछ स्पष्ट नहीं हो जाता? तो पचास वर्षीय पाइपलाइन की ताकत। ड्राइविंग वाली इस कहानी से एक और बात जुड़ी है और वह है कि जा की पचास वर्षीय पाइपलाइन योजना अच्छे बुरे समाचार वाले परिदृश्य या एक अच्छे उदाहरण उदाहरण। चलिए पहले अच्छे समाचार पर एक नजर डालें। पचास वर्षीय पाइपलाइन योजना के बारे में अच्छी खबर यह है कि यह काम करती है। अपनी बचत से थोड़ा पैसा मासिक आधार पर स्टॉक मार्केट में निवेश करना आर्थिक रूप से स्वतंत्र होने का एक अच्छा माध्यम हो सकता है। लंबे समय तक निवेश का मूल मंत्र यह है कि लंबे समय तक जमा किया जाए तथा बाद में इसे प्रत्येक वर्ष चक्रवृद्धि की दर से बढ़ने दिया जाए। यदि लोग इसकी शुरुआत जल्दी करते तथा अपने पाइपलाइन के निर्माण के लिए प्रतिबद्ध रहे तो वे लोग मात्र सौ डॉलर प्रतिमाह बचत करके भी करोड़पति बन सकते हैं। अगर आप इसे असंभव मानते हैं तो निम्नलिखित तालिका से इसकी जानकारी ली जा सकती है। पैंसठ वर्ष की उम्र तक एक मिलियन डॉलर मालिक कैसे बने, तो ये सब मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। इसके बाद यह जानकर आश्चर्य होता है कि यदि आप लंबे समय वाली पाइपलाइन की शुरुआत जल्दी कर दे तो आप करोड़पति बन सकते हैं। एक मिनट, इसके लिए आपको प्रतिदिन तीन दशमलव संतावन डॉलर का निवेश किसी म्यूचुअल फंड में करना चाहिए जहां बारह परसेंट आमदनी मिलता हो। तो इसे चालीस वर्ष तक चक्रवृद्धि दर से बढ़ने के लिए छोड़ देना चाहिए। आप तुरंत करोड़पति बन सकते हैं। ठीक है, तुरंत तो नहीं, पर आप कर, करोड़पति जरूर बन सकते हैं। अब आप इससे इस तरह से सोचें, तीन में से एक अमेरिका वासी सिगरेट पीता है। फ्लोरिडा में सिगरेट के एक पैकेट की कीमत लगभग तीन दशमलव संतावन डॉलर होती है। यदि सिगरेट पीने वाला प्रत्येक व्यक्ति पच्चीस वर्ष की उम्र में धूम्रपान छोड़ दे तथा उससे पैसे को स्टॉक मार्केट में निवेश करे और उसे चालीस साल तक छोड़ दे तो अमेरिका में एक तिहाई लोग पैंसठ साल की उम्र में करोड़पति हो जाएंगे। क्या आश्चर्य नहीं है? क्या आप ऐसा नहीं सोचते?
काश किसी ने आपको ऐसा बतलाया होता, पर एक औसत आदमी के लिए पैंतीस से चालीस साल की उम्र में भी करोड़पति की पाइपलाइन बनाना संभव हो सकता है। हाँ, जो लगभग पचपन साल की उम्र तक इंतजार करने के बाद ऐसा करना चाहेंगे उनके लिए यह काम मुश्किल होगा। स्टॉक मार्केट में निवेश नहीं करना सबसे बड़ा जोखिम है। तो ये चीजें हम जब पढ़ चुके थे तो हमें ये पता है, पिछले आ, मतलब कि जो मैंने पिछला लेसन पढ़ा था उसी को मैं थोड़ा दोहरा रही थी कि हमारी लाइफ में अगर हम पांच वर्षीय पाइपलाइन की योजना तैयार करते हैं तो हमें क्या करना है। इस इस लेसन को आप बहुत अच्छे तरीके से समझिएगा। उपसंहार के पहले मैं थोड़ा सा इससे आपको बता रही थी ताकि आपको एक बार और अच्छे से समझ में आ सके कि हमारे जीवन में पैसे किस तरह से हम बढ़ा सकते हैं। जिंदगी में हर आदमी पैसों के लिए ही काम करता है, तो समझ लीजिए कि दुनिया में पैसा अगर ना हो तो कुछ भी चलना मुश्किल हो जाता है। तो हम अगर नौकरी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, छोटे मोटे बिजनेसेस कर रहे हैं, तो अगर हम उसके अलावा भी पैसे की बचत करना चाहते हैं और अपनी उम्र का इंतजार करते हैं, जैसे कि पैंतीस साल, पचास साल, पचपन साल तक, तो हम थोड़ा थोड़ा पैसा म्यूचुअल फंड में या कहीं भी इन्वेस्ट करके उसे बढ़ा सकते हैं, लेवरेज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको जल्दी पाँच साल के अंदर ही अपने पैसे को लेवरेज करना है और आज की जिंदगी आपको बहुत अच्छे तरीके से जीना है, तो पांच वर्षीय योजना पे काम करना होता है। तो ये आप सब समझ चुके होंगे। और मैं आपको एक बात और बता देती हूँ कि अगर पांच वर्षीय योजना के बारे में आप सोच रहे हैं और आप करना चाहते हैं या आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो मुझसे जरूर कांटेक्ट करिए, क्योंकि मैं ऐसी योजना में शामिल हो चुकी हूँ जो हमें पांच साल में लखपति या करोड़पति बनाती है। पचपन साल तक हमें इंतजार नहीं करना पड़ता, ये प्रूफ हो चुका है और इस पे वर्क करके आसानी से काम किया जा सकता है। तो आप मुझे बेझिझक कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं जरूर आपकी हेल्प करूंगी ऐसी योजना के बारे में जो आपको पांच साल में वो सुख सुविधा देगी जो आप पचास साल इंतजार करके पाते हैं। तो ये हंड्रेड परसेंट प्रूफ है और मैं इस पे वर्क भी कर रही हूँ, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब इसके आगे का हम पढ़ते हैं उपसंहार, द पैरेबल ऑफ the वास्तविक पाइपलाइन। हमें एक ऐसे ब्रूस ने क्या बोला था, पाइपलाइन मैन। अगली सुबह जैसे ही वे दोनों काम के लिए पहुंचे तो पाल ने कहा, ब्रूस मेरे पास एक योजना है। हम अपना समय और अपनी प्रतिभा एक मूडी बॉस तथा अनुत्साही कर्मचारियों को संभालने में बर्बाद कर रहे हैं और बदले में हमें प्रति सप्ताह एक चेक मिल जाया करता है। क्यों ना हम ऐसा करने के बजाय इंटरनेट की लिवरेज कर अपनी नियमित आमदनी के बारे में सोचें। पाल ने आगे कहा, नौकरी करना बकेट ढोने करने के समान है। एक बकेट कार्य एक बकेट वेतन के बराबर होता है, पर यदि किसी कारण से काम रुक जाता है तो वेतन का चेक मिलना भी बंद हो जाता है। इसके आगे मैंने पढ़ा था कि हमें एक ऐसे करियर की जरूरत है जो हमें नियमित रूप से आमदनी देता रहे। नियमित आमदनी पाइपलाइन बनाने के समान है। हम एक बार काम करते हैं और उसका मुआवजा हमें लगातार मिलता रहता है। ब्रूस, हमें इस बारे में फिर से सोचने की जरूरत है। हम बकेट वाहक के बदले पाइपलाइन बिल्डर बनना चाहिए। मेरा एक पुराना कर्मचारी इंटरनेट पर पाइपलाइन तैयार करने में मुझे सहयोग करना चाहता है। वह इसे वास्तविक पाइपलाइन कहता है क्योंकि इसमें ई कंपाउंडिंग तथा ई कॉमर्स दोनों की ताकत शामिल है। वास्तविक पाइपलाइन मेरा व्यवसाय है, मैं इसे करूंगा, मैं घर का काम करूंगा, इसमें कोई ऊपरी खर्चे नहीं होते, कोई कर्मचारी नहीं होता, कोई वेतन भुगतान नहीं होता। यह वेब पर आधारित होता है, यह नियमित आमदनी के सृजन का मार्ग खोलता है। वास्तविक पाइपलाइन, ब्रूस को यह सब समझ में नहीं आया। इंटरनेट में पाइपलाइन यह क्या चीज है? वह बोला, हमें बड़ा काम मिल गया है। ब्रूस ने जोर देकर कहा, हमें सुविधाओं के साथ काम की सुरक्षा भी मिल रही है। हमारे पास सप्ताहांत में छुट्टियां हैं, हर एक साल वेतन छुट्टियां मिलती है, जिंदगी अच्छी गुजर रही है। वास्तविक पाइपलाइन वाली बात मुझे कुछ जच नहीं रही है, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। पर पाल हतोत्साहित नहीं हुआ। उसने धैर्यपूर्वक अपने दोस्त को वास्तविक पाइपलाइन की योजना के बारे में बताया। पाल अपनी नौकरी भी करता तथा सप्ताहांत और छुट्टियों के दिनों का उपयोग इस काम के लिए किया करता था। पाल भी यह जानता था कि उसकी पाइपलाइन को मुनाफा देने में कम से कम एक या दो साल भी लग सकते हैं, पर उसे अपने व्यवसाय पर विश्वास था तथा वह यह सब करने के लिए प्रतिबद्ध था। छोटे काम बड़ा परिणाम। जबकि ब्रूस शाम को तथा सप्ताहांत में अपने ला जेड वाई रिक्लाइनर में बैठकर आराम फरमा, फरमाया करता था, पाल अपने पाइपलाइन को बनाने में व्यस्त रहता था। पहले कुछ महीनों में उसे अपने प्रयासों का अच्छा परिणाम नहीं मिला। वेब पर आधारित पाइपलाइन व्यवसाय उसके लिए नया था। उसे खुद नए सिस्टम को सीखकर दूसरों को सिखाना था। वह अपने परामर्शदाताओं से रोज बातें किया करता था। सप्ताहांत में आयोजित होने वाले प्रशिक्षण कार्यक्रमों में शामिल होकर व्यवसाय विकास की कला को सीखा करता था। वह अपने परामर्शदाताओं की सलाह पर व्यक्ति व्यक्तित्व विकास से जुड़ी किताबों को पढ़ता था, टेप्स सुना करता था। दिन प्रतिदिन उसके अंदर सुधार आने लगा। उसने लोगों से बातचीत करना सीख लिया था। उसने लोगों को उनके सपनों के बारे में बताना, ठीक तरीके से उन्हें समझाना, लोगों की प्रतिभा को सामने लाना आदि सीख लिया था। धीरे धीरे उसका आत्मविश्वास बढ़ने लगा था। पाल के लिए यह क्षेत्र नया था, पर जैसे जैसे उसका ज्ञान बढ़ता गया उसकी पाइपलाइन भी बढ़ती गई। पाल खुद को सदैव ही यह स्मरण कराता था कि कल के सपने आज के त्याग पर ही बनते हैं। दिन ब दिन उसकी अल्टीमेट पाइपलाइन बढ़ती जा रही थी। जब भी वह किसी नए ग्राहकों से बातें करता तो वह कहता है, यदि मेरे सपने बड़े हैं तो तथ्यों को गिना नहीं जा सकता।
जब वह अपने दैनिक सप्ताह साप्ताहिक तथा मासिक लक्षणों लक्ष्यों को ध्यान में रखता तो वह खुद को स्मरण कराता था, थोड़े समय के लिए गया निवेश लंबे समय तक किए गए निवेश के परिणाम के बराबर होता है। वह बार बार यही कहता था, अपनी नजर पुरस्कार पर रखें। सोने से पहले भी किसी सफल ई निर्माता का प्रशिक्षण टेप सुनते हुए मन ही मन यही दोहराया करता था, अपनी नजर पुरस्कार पर रखो। समय बदलता है, दिन महीने में बदल गए। एक दिन पाल ने यह महसूस किया कि उसकी ई पाइपलाइन अब उसके आधे वेतन के बराबर मुनाफा देने लगी है। पाल ने अपनी नौकरी जारी रखी, पर अपने खाली समय का उपयोग अपने उत्पादन बढ़ाने में करता था। वह जानता था कि यह सब कुछ दिनों कुछ दिनों की ही बात है, जब उसकी आस अंशकालीन पाइपलाइन उनकी पूर्णकालीन नौकरी से ज्यादा पैसे देने लगेगी। सिस्टर्न में अपनी लंच ब्रेक में पाल अपने दोस्त ब्रूस को देखा करता था। ब्रूस का बकेट ढोने का काम उसे बहुत महंगा साबित हो रहा था। अपने मूडी वास अवास्तविक लक्ष्यों तथा अवास्तविक लक्ष्यों तथा तालाबंदी के रोज रोज की अफवाहों की वजह से वह मानसिक तनाव में जी रहा था। सप्ताहांत में ब्रूस दर्जनों त्याग पत्र लिखा करता था, पर वह उन्हें भेज नहीं पाता था। उसके कई बिल बकाया थे जिसे पूरा करने के लिए उसे वेतन के चेक की जरूरत थी। वह बुरी तरह फंस गया था। उनके ऑफिस की रद्दी की टोकरी उसके त्याग पत्रों के टुकड़ों से भरी हुई थी। नौकरी से त्याग पत्र। अंततः पाल की जिंदगी में वह दिन आ गया जिसका उसे इंतजार था। उसका मासिक ई पाइपलाइन चेक सिस्टम में उसके मासिक वेतन से ज्यादा हो गया। उसकी पत्नी ने सिस्टम से मिले चेक तथा ई बिजनेस से आए चेक की रंगीन कॉपी निकालकर उन्हें साथ में फ्रेम करा दिया। उसके पाइपलाइन सहयोगी उन चेकों को देखकर बहुत खुश हुए। उनकी तस्वीरें ली गई। पाल की आंखें खुशी से फैल गई। एक दिन की किस्मत, पाइपलाइन आमदनी, जॉब की आमदनी। सिस्टम में पाल ही एक ऐसा कर्मचारी था जो अपने बॉस द्वारा डराया नहीं गया था। अपनी वास्तविक पाइपलाइन के कारण वह मुफ्त मुक्त था। उस ज्ञान ने उसका आत्मविश्वास बढ़ाया था। पाल ने अपने बॉस को बड़े ही शांत तरीके से समझा दिया था। वह अपने बॉस से नजरें मिलाकर बात करता था। कई बार पाल निडर होकर कह दिया करता था, चिल्लाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं आपके सामने खड़ा हूँ। आप इस बात से सहमत होंगे कि इस बात पर अन्य प्रभावी तरीके से भी चर्चा की जा सकती है। पाल के सहयोगियों से इस तरीके के वजह से शेर को पालतू बनाने वाला कहा करते थे, पर पाल यह समझा समझता था कि वह अपने पास को बॉस को पालतू नहीं बना रहा है। हाँ, वह अपने बॉस के सामने तन कर खड़ा रहता था क्योंकि उसका बॉस उसका नियंत्रक नहीं था। एक शाम को अपने घर में बैठकर पाल ने एक पत्र लिखा। मेरे प्रिय बॉस, मैं आपको यह सूचित करने के लिए लिख रहा हूँ कि मैं तत्काल प्रभाव से सिस्टर्न इंटरनेशनल से त्याग पत्र दे रहा हूँ। सिस्टर्न में काम करने के दौरान मैंने अपने काम के आनंद उठाया है, पर मुझे यह सूचित करते हुए खेद है कि कंपनी अब मेरी सेवाएं नहीं ले सकती। आपका पाइपलाइन पाल।
पाल ने जैसे ही इस पत्र को मोड़कर लिफाफे में रखा, उसे एक आजादी का एहसास हुआ। उसने भविष्य की ओर आशा भरी नजरों से देखा। पाल यह समझ रहा था कि अपने इंटरनेट पाइपलाइन से उसने जो कुछ अब तक पाया है वह मात्र उसके सपने का पहला चरण है। पाल की योजना सिस्टम उद्योग की चार दीवारी से आगे बढ़ने की थी। पाल ने पूरे उत्तरी अमेरिका और अंततः पूरी दुनिया में इंटरनेट पाइपलाइन को तैयार करने की योजना बनाई। सहायता के लिए अपने मित्र की नियुक्ति। पाल का वेब के सहारे चलाने वाला यह व्यवसाय चल निकला। वह कभी भी इतना खुश नहीं रहा था, पर यही बात सिस्टम में उसके सहकर्मियों के बारे में नहीं कही जा सकती। कंपनी धीरे धीरे ऑनलाइन होती जा रही थी, यानी पाल का विभाग छोटा होता जा रहा था। क्योंकि ब्रूस का वेतन काफी ज्यादा था, इसलिए सबसे पहले उसकी छटनी ही हुई। पाल को यह देखकर बहुत तकलीफ हुई थी कि उसके दोस्त ब्रूस लोगों ने लोगों से उनके पुरानी पीसी पर काम करने का अनुरोध किया करता था। अतएव पाल ने ब्रूस के साथ एक बैठक रखी। ब्रूस, मैं तुम्हारे पास सहायता के लिए आया हूँ। ब्रूस ने अपने झुके हुए कंधों को एक भटका दिया तथा उसकी भूरी आंखें और छोटी हो गई भूरी आंखें और छोटी हो गई। मेरा मजाक मत उड़ाओ, ब्रूस ने कहा। मैं तुम्हारा मजाक उड़ाने नहीं आया हूँ, पाल ने कहा। मैं तुम्हारे पास एक बिजनेस का प्रस्ताव लेकर आया हूँ। मुझे सिस्टम से त्याग पत्र देने में दो साल लग गए थे, पर मैंने वहां से बहुत कुछ सीखा है। मैं जानता हूँ कि अल्टीमेट पाइपलाइन कैसे तैयार की जा सकती है। मैं लोगों से बातें करना, टीम बनाना, व्यवसाय को बढ़ाना आदि जानता हूँ। मैंने एक ऐसा प्रमाणित तरीका सीख लिया है जो मेरे और मेरे सहयोगियों को दूसरी वास्तविक पाइपलाइन, तीसरी, फिर अगली बनाने में मदद करेगा। पाइपलाइन निर्माण प्रणाली। मुझे पाइपलाइन भागीदारों की जरूरत है। मैं तुम्हें सब कुछ सिखाऊंगा। मैं वेब आधारित पाइपलाइन बनाना जानता हूँ। मैं और और मैं इसके लिए तुमसे कुछ नहीं लूंगा। बस मैं इतना ही चाहता हूँ कि जो कुछ मैं तुम्हें सिखा रहा हूँ वह तुम औरों को सिखाओ और फिर वे दूसरों को, ताकि पूरी उत्तरी अमेरिका, अंततः दुनिया के सभी घरों में वास्तविक पाइपलाइन तैयार हो जाए। पाल, ब्रूस, अन्य। जरा सोचो, पाल ने कहना जारी रखा। हम लोग अपनी वास्तविक पाइपलाइन से होकर गुजरने वाली प्रत्येक ऑनलाइन खरीद का कुछ प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं। इसकी मात्रा जितनी बढ़ेगी उतना ही पैसा हमारे पास आएगा। मैं जिस वास्तविक पाइपलाइन को बना रहा हूँ वह सपने का अंत नहीं बल्कि शुरुआत है। पाल ने मुस्कुराते हुए अपने दोस्त से हाथ मिलाया और बरसे पुराने बरसों पुराने दोस्त की तरह गले मिले। समय बदलता गया, कई साल गुजर गए। पाल और ब्रूस अपना रिटायर्ड हो चुके हैं। पूरे विश्व में फैल चुका उनका इंटरनेट पाइपलाइन व्यवसाय अभी भी उनके बैंक खाते को अच्छा पैसा दे रहा है। दोनों पुराने दोस्त पूरी दुनिया घूमते रहे रहते हैं। एक दिन ब्रूस ने पाल को खाने पर बुलाया। वह उससे कुछ कहना चाहता था। पाल, तुमने मुझे वर्षों पहले इस व्यवसाय में लाकर मुझे एक उपहार दिया था। उस उपहार ने मेरी जिंदगी ही बदल डाली। मैं सदैव ही सोचता रहा हूँ कि तुम्हारे इस उपहार का बदला कैसे चुका, इसलिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया। यह तुम्हारे लिए मेरा उपहार है। ब्रूस ने एक लिफाफा पाल की तरफ बढ़ा दिया। उसके अंदर इटली को इटली की दो फर्स्ट क्लास टिकटें थी। इटली की दो टिकटें, इसकी क्या जरूरत थी? पाल बोलते बोलते रुक गया।
पर ब्रूस ने अपनी बात को पूरा किया। मुझे अपनी बात कहने दो। जब हम बच्चे थे तो हमारे माता पिता हमसे कहा करते थे कि हम लोग इटली में यहाँ आए थे। मैंने इंटरनेट के बदौलत अपने परिवार के ऐसे दो लोगों का पता लगा लिया जो मध्य इटली के एक छोटे से गांव में रहते हैं। पाल, यही मेरा उपहार है। हम अपने गांव लौट रहे हैं। हम उस टाउन एक्वायर पर चलने वाले हैं जहां हमारे पूर्वज सिस्टम शहर से अपने बकेट भरा भरा करते थे। हम वहां घुटने टेकने वाले हैं तथा अपने पूर्वजों को आशीर्वाद की पाइपलाइन के लिए धन्यवाद देने वाले, जिसकी बदौलत हम यह सब कुछ कर सके। और वह चक्र पूरा हो गया। पाल अपने मित्र को अवाक होकर देखता रह गया। फिर उसने उसे अपनी बाहों में भर लिया। पाल ने कहा, मेरा एक ही निवेदन है, तुम उड़ान की तारीख को अगले सप्ताह के बदले कल की कर दो। दो सप्ताह बाद रोम का एयरपोर्ट खचाखच भरा हुआ था। वह दोनों जो दो सप्ताह के बाद अमेरिका लौट रहे थे। वे अपने पूर्वजों की गलतियों को गुजरे गलियों से गुजरे थे। वे अपने पूर्वजों की गलियों से गुजर रहे थे। वे दोनों ही इस यात्रा से बहुत प्रसन्न थे। वे टर्मिनल के पास खड़े होकर एक ही पुस्तक की प्रतियों को पढ़ रहे थे। वे बार बार उस पुस्तक के किसी अंश को पढ़कर अपने मित्र को सुना रहे थे। ओह, फिर नहीं, वह व्यक्ति अचानक चिल्लाया, मेरी फ्लाइट रद्द हो गई है फिर से। पाल ने मॉनिटर की तरफ देखते हुए कहा, यह तो हमारी फ्लाइट है। पाल ने अपने पुराने दोस्त की तरफ देखा। ब्रूस ब्रूस ने भी देखा। दोनों मुस्कुरा दिए। पाल ने कहा, जो मैं सोच रहा हूँ तुम भी वह सोच रहे हो। लगता है कमाए हफ्ते भर का साथ है। दोनों मुस्कुराते हुए अपनी सीटों से उछल पड़े। एक व्यक्ति जो उन्हें देख रहा था उसने पूछा, तुम दोनों इतने खुश क्यों हो? मैं यहाँ दोनों दिनों में अटका पड़ा हूँ। मैं दूसरे साल भी अपनी बेटी का जन्मदिन की पार्टी में शामिल नहीं हो सका हूँ। मैं यहाँ से कई बार गुजर गुजरा हूँ, पर पता नहीं आज क्या बात हो गई है। मुझे लगता है इस पूरे साल मुझे तकलीफ होने वाली है। मेरे ग्राहक लालची हो गया और वह मानने वाला नहीं है। ब्रूस ने कहा, हमें खेद है और हम आपसे सहानुभूति रखते हैं। हम भी पहले ऐसे ही प्रक्रिया दिया करते थे। पाल ने कहा, तनाव मत पालो। पाइपलाइन नहीं होने के पहले वाले समय में हमारा भी यही हाल था। आपके इस वाक्य का अर्थ क्या होता है? उस अजनबी ने पूछा। मुझे आपको यह सब बताने में खुशी होगी, पाल ने कहा, पर दोस्त मुझे कार रेंटल डेस्क तक जाना है। आप मुझे अपनी बिजनेस कार्ड दे दें, हम में से कोई आपके इस विषय पर बात कर लेगा। उस अजनबी ने पाल को अपना बिजनेस कार्ड दे दिया और बदले में पाल ने उसे अपनी किताब दे दी। फ्लाइट का इंतजार करते करते इस पूरी किताब को पढ़ ले। जब मैं आपको फोन करूंगा तो हमें बात करने में सुविधा होगी। पाल ने ब्रूस के पीठ पर हल्का सा स्पर्श किया तथा उन उस अजनबी के कार्ड की ओर देखा। बाब ब्रूनो इक्यू आर्टनी एटला बाब ब्रूनो अटनी एटला। पाल ने कहा, मुझे लगता है कि ब्रूनो पाइपलाइन तैयार करने के अवसर को पसंद करेंगे।
ब्रूनो ब्रूनो ब्रूस ने हल्के से बुदबुदाया, यह नाम कुछ परिचित लगता है, कुछ कारणवश मुझे उसे शख्स के प्रति अच्छी भावना पैदा हो रही है, ठीक वही भावना जो तुम्हारे बिजनेस में साथ आने के समय हुई थी। मुझे लगता है कि हमारा नया दोस्त ब्रूनो एक अच्छे पाइपलाइन बिल्डर बनने वाला है। पाल और ब्रूस अपने इस परिचय के बारे में सोचने लगे। तनाव मुक्त अर्टन अर्टनी ने किताब को अपनी गोद में रख लिया। कवर पृष्ठ को देखते हुए उसने शीर्षक को मन ही मन पढ़ा। फिर उसने धीरे से, मानो कोई वृद्ध अपने पोते द्वारा दिए उपहार को खोल रहा हो, द पैरेबल of the pipeline नामक किताब का पहला पृष्ठ खोला और पढ़ना शुरू किया। तो ये किताब आज से खत्म हो गई है, लेकिन ये पूरा आपको फेसबुक पे मिल जाएगी। इसका मेन एक ही मकसद है, नई अर्थव्यवस्था में अपनी आमदनी का नियमित स्रोत कैसे बनाएं। तो यहाँ पे आपको ये चीजें मिलेंगी कि हम अपने जो जॉब की लाइफ है, जो एक छोटे मोटे बिजनेसेस की लाइफ है, जहाँ हमें जिंदगी भर मेहनत करना पड़ता है और उतने ही पैसे मिलते हैं जितने से हमारा रोजमर्रा के खर्चे चल सके। अगर हम किसी कारणवश बीमार पड़ जाते हैं या हमें कुछ भी हो जाता है तो उस दिन से हमारे घर पैसे आने बंद हो जाते हैं। तो इस किताब में सिर्फ इतना बताया गया है कि अगर उस दौरान आप एक साइड बिजनेस या साइड पाइपलाइन जो बोलते हैं, जिसे पाइपलाइन बोलते हैं, अगर उस दौरान ही आप शुरू कर देते हैं काम के वक्त ही, तो एक समय ऐसा आता है कि जो काम आप कर रहे हैं उससे ज्यादा इनकम आपको आपके शुरू किए हुए काम से आने लगती है। और ये आज के समय में संभव हो सकी है। पांच साल के अंदर आपको वो चीजें मिल सकती है जो आप पचास साल में, मतलब कि अगर सौ सौ दो दो सौ रुपए हजार रुपए आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और पचास साल तक उसके डबल होने का इंतजार करते हैं आप, और उसके बाद वो होता है आप करोड़पति बनते हैं, वो चीजें आपको मात्र पांच साल में यहाँ मिल सकती है। मतलब दोनों चीजें हमें जरूरी है। एक तो लॉन्ग टर्म पाइपलाइन बनाने की जरूरत है, जो कि आपको जैसे कि जैसे कि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं कहीं भी, बीमा हो गया या मैन्युफैक्चरर हो गया या कहीं भी आप जो भी आ, उसका इन्वेस्ट करते हैं, वो आपको लॉन्ग टर्म मतलब कि पचास साल साठ साल में आपको पैसा डबल करके देता है। और एक होता है जो कि पांच साल पांच वर्षीय पाइपलाइन होती है, जो पचास साल में जो काम आप थोड़ा थोड़ा करके करते हैं वही काम पांच साल के अंदर हो जाता है और आप पांच साल के अंदर भी करोड़पति बन सकते हैं। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आप मुझसे जरूर कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अपनी पाइपलाइन बनाना शुरू कर दी और मैं भी ऐसे ही बंधन महसूस किया करती थी जैसा भी मैंने पढ़ा है जॉब के वक्त, और मैंने जॉब से रिटायरमेंट ले लिया है, जॉब से बिल्कुल रिजाइन दे दिया है। और मुझे ये जो मैं पांच वर्षीय पाइपलाइन के तहत वर्क कर रही हूँ, इसमें मुझे इतना इनकम हो सकता है, हो रहा है जितना मैं मेरे जॉब से किया करती थी, उससे ज्यादा मुझे इसमें आ, करने की क्षमता समझ में आई और मैं कर रही हूँ, तो मैंने सीधे जॉब से रिजाइन दे दिया, क्योंकि जॉब में आदमी कभी भी सुकून से चैन से जिंदगी नहीं जी सकता। हमें एक गुलामी की जिंदगी जीनी पड़ती है। हमारा बॉस जब बोले तो हम वर्क करें, जब छुट्टी दे तो घर जाए, एक मतलब लिमिटेड लाइफ जिंदगी जीना पड़ता है। अपना समय खर्च करके हमें पैसे मिलते हैं। जॉब करना गलत बात नहीं है, क्योंकि जिंदगी में जॉब भी जरूरी होती है, लेकिन अगर जॉब करते करते आपको ये बुक जो पैरेबल ऑफ द पाइपलाइन जैसी किताब अगर आपने पढ़ लिया है तो आप एक बकेट वाहन से एक पाइपलाइन तैयार कर सकते हैं उसके साथ साथ। और जब आप उसके साथ साथ ये काम करना शुरू करते हो और जिस दिन आपका पैसा आपके मतलब इनकम जॉब से ज्यादा आना शुरू हो जाए, उस दिन आप उस लाइफ से आजादी पा सकते हैं, उस बंधन भरी लाइफ से। हाँ दे, क्या देवी सिंह मैंने ओके, आपसे कांटेक्ट कैसे होता है मेरे को? ओके, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप मेरा नंबर भी लिख सकते हैं और आप कमेंट भी कर सकते हैं। जैसे कि मेरा नंबर आप लिख लीजिए eight three zero five seven four six eight three zero five seven four six nine four three. अगर आप इस नंबर पे कांटेक्ट करेंगे तो आपको मैं वो चीजें बताऊंगी जिसकी वजह से मेरी लाइफ बदल रही है, जिसकी वजह से ग्यारह साल की जॉब मैं आज छोड़ पाई हूँ। तो ये हर कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति जॉब से संतुष्ट या खुश नहीं रहता। बहुत कम लोग होते हैं जिन्हें जॉब करना पसंद होता है। जॉब हर किसी की मजबूरी होती है, क्योंकि आपके जो दस घंटे ग्यारह घंटे की जॉब होती है उसमें सारा टाइम आपका चला जाता है। आपकी लाइफ में आपकी जो खुशियां होती हैं, आ, मतलब कि अपने घर को टाइम देना या कहीं एंजॉयमेंट करना आप नहीं कर पाते हैं। जिंदगी मैं ग्यारह साल जॉब करती थी, मुझे बहुत कम टाइम मिलता था कि मैं अपने फैमिली के साथ रह सकूं। पूरा छब्बीस ड्यूटी करने के बाद मुझे जो पेमेंट आती थी वो पूरे महीने भर में खर्च हो जाती थी। ये सारी चीजों से मैं परेशान थी। तब मुझे एक ऐसी पाइपलाइन मिली जो कि मैं जॉब के साथ ही शुरू कर चुकी थी, और दो साल एक साल उसको जॉब के साथ करते करते आठ महीने के अंदर अंदर मैंने अपनी जॉब से रिजाइन दे दिया और आज मैं इस काम को फुल टाइम कर रही हूँ और मुझे बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है कि मैं अपने मन की लाइफ जी रही हूँ। जब मुझे इच्छा होती है मैं वर्क करती हूँ, जब मुझे इच्छा होती है तो मैं जो काम इच्छा होती है वो करती हूँ। कोई मेरा बॉस नहीं है, कोई मेरे मेरे ऊपर बंधन नहीं है, मेरी मर्जी का काम है। जब मुझे मन मन करता है तब मैं इस वर्क को करती हूँ। पूरा काम डिजिटल है, पूरा काम घर पे रह के करना है और बहुत ही अच्छा आज के समय में, मतलब कि ये जो दो साल का टाइम रहा, आ, कोरोना टाइम रहा, ये हमारे इंडिया के लिए एक तरह से बहुत अच्छा है, वरदान है कि जो काम हम पचास साल तक करते नहीं कर सकते थे वो काम हमने दो साल में कर लिया। मतलब कि इंडिया पूरी तरह से डिजिटल हो गया है। अब आप अपने घर में रह के भी वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से जो काम आप पचपन साल में आपको मिलेगा वो आप पांच साल के अंदर खत्म करके अपनी लाइफ को अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। क्योंकि अब लाइफ बहुत कम है हमारे पास, आज की जिंदगी का कोई ठिकाना नहीं है, कब किसका क्या हो जाए, बुलावा आ जाए। तो हमें अपनी लाइफ को ऐसा जीना है कि जैसे कि आज ही बस एक ही दिन हमारे पास टाइम है, हर दिन को बिल्कुल एंजॉयमेंट के साथ जिए और बहुत ही अच्छे तरीके से। आज के समय में वर्क करना बहुत आसान और बहुत इजी हो चुका है, सिर्फ अपने माइंड को ओपन करने की जरूरत है। अगर आप अपने माइंड को ओपन रखते हैं, ओपन माइंडेड हैं, तो जो ये किताबें हैं, जो ये बुक मैं पढ़ रही हूँ, अगर आप इन्हें सुनेंगे, मात्र सुनने से आपके मन में वो ख्याल आएगा कि देवी सिंह जी आप किस चीज की किताब की कीमत कितनी होगी। ओके, किताब की कीमत ज्यादा नहीं है, लेकिन आपको तो यहाँ लाइव सुनने को मिल रही है। मैंने ये पूरी बुक पढ़ डाली है। इसके पहले मैंने एक बुक पढ़ी थी, आ, मैं सेलिंग में असफलता से सफलता तक कैसे पहुंचा, और ये दूसरी बुक है the parable of the pipeline, और ये मुझे किसी ने गिफ्ट में दी थी, मेरे जो गुरु हैं उन्होंने मुझे गिफ्ट में दी थी, और ये बहुत अच्छी पुस्तक है और इसको पढ़ने से बहुत ही अच्छा लगा। और ये चीजें समझ में आ गई कि बकेट वाहन क्या होता है और पाइपलाइन क्या होता है। बकेट वाहन वो चीज होता है जो आप जब तक आ, मतलब कि जब तक वर्क करेंगे तब तक आपको पैसे आएंगे। पाइपलाइन वो चीज है कि अगर एक बार आपने पाइपलाइन का निर्माण कर दिया तो जिंदगी भर आपके घर पैसे आते रहेंगे। जिस तरह से बाल्टी में पानी लाने से आ, जितना आप लाएंगे उतना ही पानी आपके घर आएगा, लेकिन अगर एक पाइपलाइन तैयार कर दी गई है तो पानी आना कभी बंद नहीं होता। सिर्फ यही अंतर होता है बकेट वाहन और पाइपलाइन में। जो व्यक्ति इस अंतर को समझ जाता है उसकी लाइफ अच्छी हो जाती है। जो व्यक्ति जिंदगी भर मेहनत करने पे भरोसा रखता है वो इंसान साठ साल सत्तर साल की उम्र तक जॉब करता है, नौकरी करता है, फिर भी उसकी लाइफ में वो चीजें, वो खुशियां नहीं मिलती जो आज के समय में ये पांच साल भर से पाइपलाइन बनाने के बाद आपको खुशियां मिलती है। ऐसे कई लोग उदाहरण के तौर पे हैं। तो ये सारी चीजें आ, हम कर सकते हैं। आज के समय पे बहुत इजी हो चुका है और सबसे ज्यादा इजी हो गया है सोशल मीडिया पे वर्क करना। अब आप देखिए कि आ, ये एक फोन से हम एक कमरे के अंदर रह के कितने सारे लोगों से बात कर सकते हैं, कितने सारे लोगों तक पहुंच सकते हैं। तो जो व्यक्ति सोशल मीडिया पे वर्क करना जिसे आ गया, वो वर्क कभी भी जिंदगी में कामयाबी से पीछे नहीं हट सकता। तो ठीक है, फिर मिलते हैं दूसरी बुक के साथ। अभी आज ये बुक भी समाप्त हो चुकी है। आपको दोनों बुक मेरे यूट्यूब चैनल पे भी मिल सकती है।
यूट्यूब चैनल का नाम है कमलेश उर्फ नेहा सोनी लाइफ एक्सपीरियंस पर जाके अगर आप सर्च करेंगे तो वहां पर भी आपको ये पुस्तकों का पूरा एक एक करके मिलेगा, क्योंकि फेसबुक पे कभी कभी होता है कि चीजें बहुत नीचे चली जाती है और हमें ढूंढने में दिक्कत आती है। फेसबुक में, यूट्यूब पे एक प्लेलिस्ट बनी है, वहां पे आप डायरेक्ट बुक, जो बुक के ऑल बुक्स नॉलेज है, वहां पे प्लेलिस्ट पे जाएंगे, आपको डायरेक्ट सारी बुक वहां से एक एक लेसन बाय लेसन मिल सकती है। तो ठीक है, कल से मैं फिर से दूसरी बुक स्टार्ट करती हूँ, तो वो कौन सी बुक होगी कल ही पता चलेगा। तो कल फिर मिलते हैं लाइव, तब तक के लिए आप सब, आप लोगों को और जो ये देवी देव सिंह है, देव सिंह, हाँ, तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने ये इच्छा जगाई, आपके मन में आया, आपने इसके बारे में पूछा। और अगर आपकी और इच्छा है इसके बारे में जानने की कि पांच वर्षीय पाइपलाइन योजना क्या है और हम कैसे कर सकते हैं, तो आपको जो नंबर मैंने बताया है वो मैं अभी कमेंट में भी दे दूंगी, तो आप मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ठीक है।